हेलो एवरीवन, तो दोस्तों आज हम आपके लिए बिना मावा, बिना दूध, बिना शक्कर से बहुत ही बेहतरीन गाजर का हलवा, वो भी सिर्फ 10 मिनट में कैसे बनाना है, इसकी बहुत ही बेहतरीन रेसिपी लेकर आए हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाजर का हलवा बनाने के लिए दोस्तों सबसे पहले हमें लेना है गाजर। मैंने आधा किलो गाजर लिए हैं और इसे हमें छील लेना है। सारे गाजर छील लेने के बाद हमें इसे धो लेना है और इसके टुकड़े करने हैं। तो दोस्तों आज हम घंटों का काम मिनटों में करेंगे और सुपर स्वादिष्ट, बिल्कुल शादियों में बनने वाला हलवा होता है ना, बिल्कुल ऐसे ही स्वाद वाला बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है मिक्सर का जार, इसमें गाजर डालकर इसे पीस लेना है। हमने इसे दरदरा पीसा है ताकि इसका टेक्सचर बिल्कुल वो कद्दूकस या फिर ग्रेट किए हुए गाजर जैसा आएगा। तो आप देख सकते हैं हमारा घंटों का काम मिनटों में हो चुका है। इसे बहुत ज़्यादा खुशी भी होती है और मेहनत कम लगती है। अब पैन में लेना है वन फोर्थ कप घी, इसमें डालेंगे ड्राई फ्रूट्स। मैंने यहाँ पर one third cup dry fruits लिए हैं, आप कम ज़्यादा ले सकते हैं और इसे घी में भून लीजिए, क्योंकि ये जो फ्राई किए हुए नट्स होते हैं ना, हलवे में बहुत ही ज़्यादा अच्छा स्वाद लेकर आते हैं और इनका क्रंच बहुत अच्छा लगता है। फ्राई करने के बाद दोस्तों अब डालेंगे पीली और काली किशमिश। इसे लास्ट में डालिएगा क्योंकि ये बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है और इसे फ्राई करके हमें निकाल लेना है। तो दोस्तों सारे ड्राई फ्रूट्स हमने फ्राई कर लिए हैं। अब इसी घी में हमें डालना है लगभग तीन इलायची, जिसे मैंने कूट लिया है, और साथ ही साथ दो पिंच के करीब केसर डालना है। इन दोनों को हमें घी में ही भून लेना है ताकि इनका स्वाद और निखर कर आए। अब इसमें डालेंगे हम ये गाजर जिसे पिसा हुआ था, और अब इसे हमें घी में भूनना है। दोस्तों अगर आपको इंस्टेंट गाजर का हलवा ज़्यादा स्वादिष्ट बनाना हो ना, तो आपको ये काम बहुत ही ज़्यादा अच्छे से करना है। मतलब गाजर को घी में अच्छे से भूनना है। इससे क्या होगा कि गाजर में घी का जो फ्राई वाला टेस्ट होता है ना, वो आएगा। साथ ही गाजर में से सारा मॉइस्चर ड्राई हो जाएगा और ये जो गाजर है ना, पकना शुरू हो जाएंगे, जिससे ये ज़्यादा सॉफ्ट होने लगेंगे। तो आप देख सकते हैं ये अच्छे से भून चुके हैं, इसका कलर चेंज हो चुका है। और ये देखिए दोस्तों, भूनते भूनते गाजर भी सॉफ्ट हो चुके हैं और इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं कितना स्मूथ हो चुका है। तो दोस्तों इसे करने के लिए आपको पाँच से सात मिनट ही लगेंगे, इससे ज़्यादा समय नहीं लगता है। अच्छे से इसे भून लेने के बाद इसमें डालेंगे one third cup, sorry one fourth cup डालेंगे हम मलाई। आपको घर की मलाई ही डालनी है अगर ज़्यादा अच्छा रिजल्ट चाहिए हो तो। और यहाँ पर हमने दूध का इस्तेमाल नहीं किया है। जैसे हम इसमें ये मलाई डालेंगे तो इसमें रिचनेस आ जाएगी और कम समय लगेगा इसे पकाने के लिए। तो आप देख सकते हैं हमने इसमें गाढ़ी मलाई डाली है घर की। और दोस्तों अब इसे अच्छे से हमें भून लेना है ताकि जो मलाई है वो अच्छे से पक जाए और पक जाने के बाद ये भी घी छोड़ने लगेगी। तो आप देख सकते हैं हम इसे लगातार चलाते हुए पका रहे हैं। इसे हमें अच्छे से पकाना है।
और आप देख सकते हैं अब साइड से घी सेपरेट होने लगा है, इसका मतलब मलाई जो है ना वो पक चुकी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे फ्राई किए हुए ड्राई फ्रूट्स। थोड़े ड्राई फ्रूट्स हम गार्निशिंग के लिए बचाएंगे। साथ ही इसमें डालेंगे हम गुड़। जी हाँ दोस्तों, आज हम शक्कर नहीं गुड़ का पाउडर डाल रहे हैं। आप गुड़ के टुकड़े भी डाल सकते हैं। और इसे जैसे ही हम मिक्स करेंगे ना तो हलवे में एक बहुत ही अच्छा शाइन आएगा, इसमें एक बहुत अच्छी चमक आएगी। और दोस्तों गुड़ वाला हलवा भी बहुत ज़बरदस्त लगता है। और ठंड में स्पेशली मैं हमेशा कहती हूँ गुड़ का सेवन करना चाहिए। और ये जो आइडिया है ना हमारे व्यूवर्स ने ही हमको दी थी कि गुड़ वाला हलवा भी बहुत टेस्टी लगता है। और जब आप इसे गुड़ से बनाएंगे तो आपको मावा खोआ कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं होगी। लेकिन मैंने इसे एक्स्ट्रा रिच बनाने के लिए इसमें मैं डालूंगी थोड़ा पनीर। मैंने यहाँ पर सिर्फ 100 ग्राम पनीर ही लिया है और अगर आपको नहीं डालना है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और पनीर डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद दोस्तों इसे हमें 5 से 7 मिनट और पकाना है ताकि जो पनीर है ना वो अच्छे से पक जाए और ये हलवा ना ख़राब नहीं होगा। तो दोस्तों यहाँ पर हमने मलाई पनीर का इस्तेमाल किया है, इस बात का ध्यान रखें। और इसे हमें अच्छे से घी सेपरेट होने तक पकाना है। तो आप देख सकते हैं इसमें घी सेपरेट होने लगा है और ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस हलवा बनकर तैयार हो जाएगा। और यकीन मानिए दोस्तों ये हलवा बहुत टेस्टी बना था, मेरे घर में सबको पसंद आया है। तो आप भी गुड़ से बना हुआ हलवा ये बनाइएगा। और दोस्तों कुकिंग को हमेशा दिल से कीजिएगा ताकि सिंपल सी रेसिपी भी स्वादिष्ट लगेगी। तो दोस्तों ये रेसिपी ट्राई करने के बाद ना मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी और ये यूनिक और हेल्दी आइडिया आपको अच्छा लगा या नहीं, ये भी कमेंट में बताइएगा। चलिए इसे हम एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं। और जैसे शादियों में इसे गार्निश किया जाता है ना, वैसे ही हम इसके ऊपर चांदी का वर्क, ड्राई फ्रूट और टूटी फ्रूटी से इसे गार्निश करेंगे और ये हमारा डिलीशियस हलवा बनकर तैयार हो चुका है। तो I hope आज की ये नई रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।